नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है चैनल में ExpCG Chhattisgarh. तो जैसे हमने पहले आपको कई सारी जानकारियाँ दी थी Train Stations के बारे में, नए प्रोजेक्ट्स के बारे में, लेकिन मैंने शायद एग्जिस्टिंग कौन-कौन से हमारे यहाँ Chhattisgarh में कौन से कौन-कौन से main station हैं और कहाँ-कहाँ तक रेल लाइंस हैं, कहाँ-कहाँ तक जाती हैं, उसकी जानकारी तो दी थी लेकिन उतनी डिटेल में नहीं दी थी। तो मैं ये वाला वीडियो बना रहा हूँ जिसमें अभी वर्तमान में कौन-कौन से station है, एक-एक station के बारे में बताऊंगा ताकि कोई छूट ना जाए, और हम उसके बाद में ये इस वीडियो को रेफर करके फिर आगे ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। कई दोस्तों ने बोला भी कि अ, अभी वर्तमान में क्या है वो अगर क्लियर नहीं है तो आगे के बारे में कैसे पता चलेगा। तो ये पूरा वीडियो है Chhattisgarh में रेल मार्गों के बारे में जो वर्तमान में हैं और जिनमें Train सुविधाएं चलती हैं, कुछ में कहीं तक चलती है, कुछ में आ, काम और चल रहा है और कुछ बनने वाला है, लेकिन मोस्टली सभी लाइनें चल रही हैं। तो मैं सबसे मेजर line से स्टार्ट करूंगा और एक एक line के बारे में बताते हुए उसके Stations में हम लोग एक वर्चुअल टूर करते हैं। ठीक है, चलिए आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले नागपुर से शुरू करते हैं। नागपुर मतलब गोंदिया। तो जैसे हम गोंदिया से जाएंगे, ये देखिए ये वाले जो line है जो पिंक कलर की दिख रही है आपको, तो नागपुर से होते हुए अगर हम गोंदिया आए तो गोंदिया में आप देखिए Dongargarh सबसे पास का station है। एक्चुअली Dongargarh एग्जैक्टली नहीं है, उसके पहले आता है दर्रेकसा, दर्रेकसा और दूसरी तरफ बोरतलाब। तो दर्रे कस, दर्रेकसा से होते हुए आप Chhattisgarh में घुसते हैं तो बोरतलाब आता है। इस तरफ सालेकसा है, इस तरफ दर्रेकसा है। बोरतलाब, बोरतलाब के बाद में है पनियाजोब, पनियाजोब के बाद में आता है Dongargarh, जो सबसे मेजर station है। और ये Dongargarh से अलग line इधर बनने वाली है, खैरागढ़ कवर्धा होते हुए, ठीक है, वो सब आप दूसरी वीडियो में देखिएगा। तो Dongargarh इसलिए मेजर station है और सबसे बड़ा शहर है जैसे गोंदिया के बाद में, तो इसलिए ये कई सारी मेजर ट्रेन्स रुकती हैं। और जटकन्हार, इसके बाद आता है जटकन्हार, फिर मुसरा, उसके फिर बाकल, बाकल के बाद मेजर station है Rajnandgaon. Rajnandgaon क्योंकि ये स्टेट का एक जिला है, ठीक है। परमलकसा, परमलकसा के बाद में अगला station है मुड़ीपार, मुड़ीपार के बाद में आपका आएगा रसमड़ा, रसमड़ा के बाद में Durg. Durg एक जंक्शन है जहाँ से Durg दिल्ली राजरा की रेल line अलग से चलती है और ये एक जिला भी है। तो Rajnandgaon जिला हो गया, Durg जिला हो गया, तो Dongargarh, Rajnandgaon, Durg. उसके बाद में फिर आएगा Bhilai नगर station. ये मैं इस line को भी कवर करूंगा साथ में। इसमें क्या है कि मरुदा station है, पवारा station है और रिसामा station है। रिसामा पैसेंजर हॉल्ट है एक्चुअली, गुंडरदेही है, सिकोसा, लाटाबोर पैसेंजर हॉल्ट, बालोद, कुसुमकसा और दल्लीराजहरा। यहाँ तक की रेल line ऑलरेडी बनी हुई है, नई रेल line बन रही है जिसमें गुदुम नया station जुड़ गया है, भानु प्रतापपुर, केवटी, केवटी के बाद में अंतागढ़, अंतागढ़ तक बना हुआ है, रावघाट तक आगे जाएगा। ठीक है, इसके लिए अलग वीडियो है तो उसमें आप देख सकते हैं इसके बारे में। अब इधर आते हैं, फिर Bhilai से हम आगे। तो ये जो मेजर line है ये सबसे main line है। बेसिकली इस line के बारे में बता दूं एक बार, ये हावड़ा से Bilaspur, नागपुर, मुंबई, मुंबई हावड़ा line जो सबसे फेमस line है, भारत को बीच से काटता है, जिसमें Chhattisgarh का सबसे बड़ा योगदान इसलिए है क्योंकि यहाँ से बहुत रेवेन्यू जनरेट होता है, इसलिए इस line को कोई Chhattisgarh को हटा के नहीं जोड़ देख सकता। Bhilai Nagar station, power house station, Bhilai railway station, Bhilai मतलब Bhilai तीन है ये, एक्चुअली Bhilai station यही है, Bhilai तीन। अगला है देवबलौदा चरोदा, जहाँ पे सबसे ज़्यादा कंस्ट्रक्शन वर्क होते हैं, यार्ड है यहाँ पे। कुम्हारी Railway Station, कुम्हारी के बाद में सरोना, सरोना पैसेंजर हॉल्ट है, और सरस्वती नगर station जो इंजीनियरिंग कॉलेज के पास है, और फिर Raipur Railway Station सबसे बड़ा जंक्शन है। यहाँ से फिर हम बहुत सारी लाइनें चालू हो जाती है। एक तो Dhamtari की छोटी गेट, छोटी मीटर गेज line है जो बड़ी हो रही है अभी। दूसरा एक line ऊपर की तरफ धन Bilaspur को जोड़ता है जो मुंबई हावड़ा का line है, और तीसरा line है मंदिर हसौद होते हुए आगे की तरफ Raipur से टिटलागढ़ के एक अलग line है। तो ये Raipur जंक्शन से अलग अलग चीज़ें चलती है। तो मैं इसको बाद में नीचे आऊँगा, मैं आगे बढ़ते जाता हूँ। ठीक है, इसमें डब्ल्यू आर एस कॉलोनी जो Raipur के अंदर ही है, उसके बाद में उरकुरा, ये भी Raipur के अंदर है, फिर मांढर, मांढर के बाद में सिलियारी, सिलियारी के बाद में बैकुंठ, यहाँ पे सीमेंट फैक्ट्री है, तिल्दा, फिर हथबंद, Bhatapara मेजर जगह क्योंकि अब ये स्टेट कैपिटल, स्टेट का एक जिला का पार्ट हो गया है, बलौदाबाजार Bhatapara जिला, निपनिया, निपनिया के बाद में और आ गया डगोरी, उसके बाद में बेल्हा, फिर चकरभाटा जहाँ पे Bilaspur का एयरपोर्ट है, फिर Bilaspur Railway Station. अब Bilaspur Railway Station से एक आप दूसरी line इधर जा सकते हो जो है Bilaspur से अभनपुर होते हुए कटनी के लिए मध्य प्रदेश में। ठीक है जी, तो इधर से हम इस तरफ जाते हैं Raigarh की तरफ, वो मैं बाद में कवर करता हूँ। घटोरा, फिर जय रामनगर, कोतमी पैसेंजर हॉल्ट है, अकलतरा, कपन, Janjgir और Champa. Champa क्यों फ़ेमस है? Champa से आप Korba के लिए एक अलग line जाते हैं, तो मैं इसको कवर कर लूँ साथ में। इसके साथ में है बालपुर, कोठारी और सारग बुंदिया, सारग बुंदिया, उर्गा, उसके बाद Korba. Korba मेजर एक, क्योंकि एक जिला है तो जिला का मुख्यालय, उसके गेवरा रोड, इसके बाद में कोई रेल line नहीं है। आगे बन रही गेवरा रोड से Pendra Road की line, ठीक है, उसके लिए दूसरा वीडियो है। आगे बढ़ते हैं, अब Champa से वापस आते हैं हम लोग। इसके बाद फिर सरगांव, सरगांव के बाद बड़ा द्वार, शक्ति, खरसिया, खरसिया के पास से एक नई रेल line बन रही है, बन चुकी है एक्चुअली, खरसिया से लेकर गरगोड़ा होते हुए धर्मजयगढ़, ठीक है, जो बाद में उर्गा से जुड़ेगा, उसके लिए अलग वीडियो है, आप देख लीजिएगा। और फिर उसके बाद फिर आ गया रॉबर्ट्सगंज, ये अलग नाम है रॉबर्ट्सगंज, विदेशी नाम। फिर भूदेव भूदेवपुर, उसके बाद फिर किरोड़ीमल नगर, ये Raigarh के पास ही है। उसके बाद फिर Raigarh, इसके बाद Raigarh समझ लीजिए खत्म हो गया यहाँ पे Chhattisgarh का पार्ट, लेकिन एक दो station और बचे हैं। इसका नाम है कोतारलिया, कोतारलिया के बाद में जामगा, इसके बाद Chhattisgarh खत्म। इसके बाद आप झारसुगुड़ा के लिए line दो तीन station और झारसुगुड़ा जुड़ जाता है, ठीक है। तो उसको मैंने अलग अलग कलर से बनाया हुआ है। तो बेसिकली ये यहाँ पे Chhattisgarh का पूर्व की तरफ ये लास्ट station है एक तरह से आप बोल सकते हो। इधर हम आते हैं अब Bilaspur से ऊपर की तरफ थोड़ा चलते हैं, Raipur से नीचे फिर मैं बाद में आता हूँ, ठीक है। आठ मिनट हो चुके हैं हमारे वीडियो के, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। उस उसलापुर Railway Station जल्दी जल्दी जाते हैं हम, ठीक है। फिर घुटकू, घुटकू के बाद में फिर करगी रोड कोटा, करगी रोड कोटा के बाद में सालका रोड, उसके बाद में बेलगाना, बेलगाना के बाद में टेंगा, तेंगानमादा, उसके बाद में फिर है खोंगसरा, खोंगसरा के बाद में भनवर, भनवरटो, ये अमर, अमरकंटक के आसपास की जगह है, ठीक है, अमरकंटक हिल्स रेंज इसकी के पास है। आगे है खोंदरी, खोंदरी के बाद में नेक है सारबाहना, उसके बाद में Pendra Road. तो ये गौरेला, Pendra Road गौरेला एक्चुअली अलग जगह है, इस यहाँ पे हर्री बोल के एक station है। उसके बाद में आप Chhattisgarh बॉर्डर खत्म हो जाता है और अनूपपुर के लिए आगे गाड़ी चली जाती है, ठीक है। ये अनूपपुर से कटनी चली जाती है। फिर अनूपपुर से हम कहाँ जाते हैं, अनूपपुर से एक और line इस तरफ आती है जो Chhattisgarh में फिर से हम एंटर करते हैं। ये है अनूप, ये दूसरी line है अनूपपुर से, बेसिकली कटनी से बोल सकते हो आप, कटनी, अनूपपुर और Ambikapur की रेल line, ठीक है। यहाँ पे जाते हैं, इसमें है Railway station हरद, ये बेसिकली एक हरद एमपी में है। कोतमा, कोतमा के बाद में आप समझ लीजिए यहाँ से हम एंटर कर रहे हैं। ये भी बिजुरी जो है वो भी Chhattisgarh में नहीं है, यहाँ से एंटर कर रहे हैं समझ लीजिए। बोरीदान, बोरीदान जंक्शन है क्योंकि यहाँ से एक line जाती है Manendragarh और Manendragarh से चिर, Chirmiri, और उसके अंदर पारादोल बीच में एक station है और Chirmiri, ठीक है। अब यहाँ पे वापस आते हैं बोरीदान। बोरीदान के बाद में अगला station है और ये क्या नाम है, उदल कछार, उदल कछार। फिर नागपुर हॉल्ट है, नागपुर रोड, ये नागपुर नहीं है, नागपुर रोड बोल के एक जगह है यहाँ पे। और फिर दर्री टोला, ये जंक्शन बोला गया है दर्री टोला को, क्यों? क्योंकि यहाँ से शायद एक छोटी सी line जाती है Chirmiri के लिए, इसलिए जंक्शन है, ठीक है। लेकिन वहाँ पे कोई ऐसा Train वगैरह मतलब पैसेंजर वाली Train नहीं चलती है। फिर नागर Railway station, फिर Baikunthpur रोड, यहाँ से Baikunthpur के लिए रास्ता है इसलिए Baikunthpur रोड। अगला है कतोरा, कतोरा के बाद में शिव प्रसाद नगर, उसके बाद Surajpur, ये Surajpur रोड है एक्चुअली, Surajpur रोड, Surajpur यहाँ पे है नीचे, तो Surajpur रोड Railway station. हाँ, यहाँ से एक और रेल line बन चुकी है जो परसा कंटे को जाती है रामानुज नगर होते हुए, लेकिन इस पे अभी तक कोई Train चालू नहीं हुई, इसलिए मैं इसको नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि station भी नहीं बने हुए हैं। फिर करौंजी, करौंजी से भी एक आगे की तरफ बेसिकली भटगांव के लिए ऊपर की तरफ एक रेल line है यहाँ पे करौंजी से ऊपर, ठीक है। तो वो दूसरे वीडियो में है, मैं उसके बारे में बताया हूँ, आप देख लीजिए उसको। फिर विश्रामपुर, विश्रामपुर के बाद में कमल, ये है कमलपुर ग्राम, कमलपुर ग्राम के बाद में फाइनली Ambikapur Railway Station आ गया, यहाँ पे खत्म है। इसके बाद Ambikapur से अगर बरवाडी बन गया तो ये बरवाडी को जोड़ेगा, लेकिन अभी तक इतना ही है, ठीक है जी। अभी हम आगे बढ़ते हैं, आ, मतलब आगे बढ़ते हैं क्या पीछे आते हैं Raipur के पास।
तो मैंने ये दल्ली राजरा वाला कवर किया था, दल्ली राजरा होते हुए अंतागढ़ तक। यहाँ से आगे बढ़ते हैं इधर, इस तरफ नीचे आते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे केंद्रीय तेलीबांधा बेसिकली Railway station है, वहाँ से फिर केंद्री होते हुए, यहाँ पे केंद्री है नया Raipur से होते हुए इधर, फिर अभनपुर, अभनपुर एक Railway station है जो जहाँ से दो line जाती है, एक line जाती है सिर्री और इधर पे सरसोपुरी और उसके बाद में Dhamtari Railway Station. दूसरा line जाता है राजिम। तो ये है छोटी line जो बड़ी line में कन्वर्ट हो रही है। दूसरा है Raipur से हम आगे बढ़ते हैं इस तरफ, तो इस तरफ आएगा मंदिर हसौद, मंदिर हसौद के बाद आरंग, आरंग के बाद में बेलसोंदा, Mahasamund जो जिला है, फिर मोहंदी, उसके बाद में आएगा भीमखोज, भीमखोज भीमखोज के बाद में बागबाहरा, बागबाहरा के बाद में कोमाखान, और उसके बाद में फिर है खैर खैरियार रोड। इसके बाद बेसिकली Chhattisgarh ख़त्म हो जाता है। खैरियार रोड के बाद में ये नवापारा, नया नवापारा बेसिकली Chhattisgarh में नहीं है, ये है उड़ीसा में, ठीक है। फिर लखना, लखना station भी एक तरह से आप बोल सकते हो, ये सब उड़ीसा के अंदर आ जाता है, ठीक है। और ये हाँ, तो ये लास्ट में टिटलागढ़ के लिए कनेक्ट करता है, टिटलागढ़ से आगे रेल line है, तो ये यहाँ तक की है Raipur से टिटलागढ़ की रेल line. नीचे की तरफ आते हैं, देखिए यहाँ तक अंतागढ़ तक बन गया है, नीचे रावघाट दिख रहा है आपको, रावघाट के बाद में नारायणपुर, जहाँ पे कोई रेल line अभी बनी नहीं, बनने वाली है, कोंडा गांव में बनने वाली है। अब आ जाते हैं हम सीधे सीधे Jagdalpur. तो Jagdalpur रेल line कहाँ से कहाँ तक चालू करते हैं, यहाँ से शुरू करते हैं। तो बेसिकली एंड छोर से शुरू करता हूँ मैं, किरंदुल से, ठीक है। यहाँ पे को या आयरन और माइंस है एनएमडीसी का, तो किरंदुल, उसके बाद में अपना बचेली, बचेली के बाद में क्या आता है भंसी, भंसी के बाद में कमलपुर, कम, कमलूर, कमलूर के बाद में गीदम, Dantewada, जो Dantewada अब जिला है तो ऑब्वियसली उसके लिए, फिर गिदम, गिदम के बाद में दब्पाल, दब्पाल के बाद में ये है कवारगांव, ककलूर, कुमार शारदा, ये कौन सा आ गया सिलकझोरी, उसके बाद फिर दिलमिली, अब क्या बचा है बड़े आरापुर, तोकापाल, उसके बाद में कुमार मारंगा और आ गया Jagdalpur. Jagdalpur क्योंकि जिला है, जिला है मतलब बस्तर जिला का मुख्यालय है Jagdalpur, तो ये एक बड़ा जगह है। उसके बाद में फिर और Jagdalpur से दल्ली राजरा की रेल line बन रही है, तो बाद में ये नॉर्थ को कनेक्ट करेगा, ठीक है। सेम सेमरा, उसके बाद फिर आमागुड़ा, और यहाँ ख़त्म हो गया। आमागुड़ा बेसिकली Chhattisgarh का ख़त्म हो गया। तो ये अम्बा गांव जो है एक तरह से लास्ट कनेक्टिविटी है, उसके अंदर फिर ये Chhattisgarh से बाहर चले गया। कोतपार रोड और ये सब ये चला जाएगा अपना यहाँ तक। यह है जयपुर रेलवे station, जयपुर से फिर बाद में ये कोरापुट तक जाता है, ठीक है। तो ये है कनेक्टिविटी Chhattisgarh की, नॉर्थ से लेके साउथ, और जितनी भी रेलवे station है सारे मैंने ट्राई किए हैं कनेक्ट करने के लिए, कवर करने के लिए, जो Chhattisgarh में अभी विद्यमान है। अगर आप देखोगे कि Chhattisgarh ऊपर से जुड़ा हुआ है, Ambikapur से होते हुए सब कुछ जुड़ा हुआ है, बस बस्तर नहीं जुड़ा हुआ है। अगर ये रेल line बन जाती है दल्ली राजरा से लेके Jagdalpur के बीच, तो बस्तर भी जुड़ जाएगा। तो बताइएगा कैसे लगा ये वीडियो, और कोई station मिस हो गया तो मुझे बता दीजिए, मैं करेक्ट कर लूँगा। और आपको कौन सी जानकारी चाहिए रेलवेज़ के बारे में या Chhattisgarh के किसी और क्षेत्र के बारे में, उसके बारे में कमेंट करके बताइएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद आपका सहयोग के लिए। अभी हम 250 हो गए हैं, मे बी जल्दी ही हम 500 और 1000 क्रॉस करेंगे। आपका सहयोग बना रहे तो धन्यवाद। Please subscribe.